Welcome to House of Learners आजा आमी इल्लुमिनेशन सब्जेक्ट वित्र है Industrial Power Distribution and Illumination आन्नाम को यवड़ा सब्जेक्ट छा 6 सेमेश्टर माई Electrical Engineer अरकोलाई IOE Best आमी सोलूशन ले राऊंदे छाँ एसमा चैप्टर 7 मा रायको साफ्ट अपेक 0.2 पॉइंट अथवा inverse square law method आमी आजा पन्ना जान दी छाँ येसको बारे मा आमी केई description पड़ाँ त्यस्वची इसको derivation पनी छेटे कर समाई त This method is applicable where the illumination at a point due to one or more sources of light is required the candle powers of source in the particular direction under the consideration being known अब आमी यो method काहनी ती apply गर्चों बन्दे हरी कुने पनी युटा अथावा युटा बन्दा देरेई sources of light छारा अनि त्यसले गवार्द हेरी working plane मा कथी illumination illumination पुगी रएको छा अथावा illuminate बईराएको छा त्यो निकालना के लागे आमी के गर्चों त यो method यूज गर्चों if the polar curve of lamp and its reflector giving the candle powers of lamp in different direction is known as illuminate is known the illumination on any point within the range of the lamp and can be calculated using the inverse square law method if the two or more than two lamps are illuminating on this same on a on the same working plane illumination due to each can be calculated and added above do it at the other one the body sources of lightly गर्दा खेरी कुने पनि योटा working plane को योटा point मा illuminate बईराएको अथा incident बईराएको जुन light चा जुन lumine अरु छा त्येस को इन त्येसला आमी के गर्ना सक्थाम्त यो method बाट calculate गर्ना सक्थाम्त यो method बाट केल्कुलेट गर्ना सक्थाम्रा आनि यो method एकदमे complicated हुँँचा किना कि आमले अईले आया consider गर्दा पो एक दुटायल sources of light अरु को consider गर्छों रन त्येसको calculation गर्चों तर आमरो practical example मा आमरो industry अरुमा एसता lighting अरु देरही उज़ वायका अंधन sources of light अरु देरही हुँँचा अंधन आमी इंडिविजलली calculate गर्रे add गर्रा पसी राहना के लागी एकदमे समस्य परने हुँचा तेसेले यो method आमले तेत्ती सारे यूज़ गरी दाईना जुन आमरो अगीको Lumen method छो Lumen method छो तेसला आमी यूज़ गर्छों अब यसमा आमी के चाता बंधेरी यसला आमी कानेरी चाहिए यूज़ गर्ना अली काती प्राक्टिकल होना जानचा बनी फ्लोड लाइटिंग अधवा याड लाइटिंग अरु इस्टेट लाइटिंग अरुमा आमले यसलाई calculate गर्ना सक्छाँ मानों अब law of illumination अमी यसको एक्स्प्रेशन अरो डिराइब गर्येरू law of illumination अब यसमा के यवड़ा मानम यवड़ा source of light चाहिए यसले luminar फेंक की राएग अधा यसले फेंक देहरी यह आमरो working plane हो ठीक यह आमरो working plane हो यह आमरो working plane हो यह इसको different point आट चाहिए a b c point सम मानम यह पोइंट यह तरी चाहिए ठक्के 90 degree बनाया चाहिए यह एंगल अरहां चाहिए यह source बटा जुन लिउमेन आमरो incident उनाया को चाह working plane लेत यसले working plane चाहिए 90 degree बनाया बसेको चाहिए 90 degree बनाया बसेको चाहिए अनि b point मा धेटा 90-theta1 degree बनाया को चाहिए c point मा 90-theta2 degree बनाया को चाहिए आम लाइक्या थाचाता बंग हैरी illumination बनेको directly proportional हुन चाहिए के सिता luminous intensity सिता directly proportional हुन चाहिए तेस्ते गर्र illumination के संग directly proportional हुन चाहिए cosine angle of the light incident on the working plane है ना तेस्ते गर्र illumination चाहिए जती नजिक बायो उती धेरे हुन चाहिए जती ताड़ाग बायो उती थोरे हुन चाहिए बन्नाक मतलो light source दर दी ताड़ाँ उती illumination कमती हुन चाहिए बन्नाक मतलो inversely proportional to the r square अथवा distance between the source of light and the working plane अब आमी एराँ ये तिंटे equation e is directly proportional to i is directly proportional to cos theta and e is inversely proportional to r square ला आमले combine गर्यों बनी योड़ा equation बन्ना जान्चा जसलेके जुन cost चाहिए e cost i cos theta by r square योने आमरो inverse square ला अथवा लेंबर्स cosine ला हो येसला आमी equation exam मा देरी सोधी रहेको चाहिए अबर्स स्क्वार ला प्रोब निकाला बनेर बनेर बन्दी रहेको उन्चा अधावा देरी लेंबर्स cosine रूल बने निकाला बनेर दी रहेको उन्चा तेसे ले जुख्की ना हुन्ना आमी कईले पनी युँआ आमरो येसको आमरो तिंटे special case सरुन्चा अट पॉइंट ए, पॉइंट ए मा तेसको इलुमिनेशन कथी पर होता आमी येली ख्याल के राहना परता अंधेरी थेटा इकस्टु 0 डिगरी किना बन्दे हेरी आमी थेटा लिंदे हेरी जायले बनी क्ये गर्चामता है तो लिुमेन ले बनाको एंगल पर्पेंडिकुलर उड डिरे, उड्ड्डी उर्क प्लेन सांग क्थी अंगल बनाया तेहले आमी मेन ढीन राख्छाओं तेहन एंडे आमढू थेटा हो तेसा एले पॉइंट A मा येहा इरहं उंता c.o. a三 c.o प्यार लाल राचा बन्ना कहते हैं ऐ ऐ अधिल ौ c.o Ф 2 c.o कस धिटा को value 1 उनी बेला वनेदा बनेदा उनी जो तो मिनिमम इल्यूमिनेशन उनी हो तो अंदकार को रिजन ुभाई ॐन्या तो चमला ovat क Алеा यलूमिनेंट्टोचाइ वन नासी मतलब थेटा सब्चत गे नानेकी दिघ Ο्री को दीशीएIE। अब केस्स सेकेंड वहनेगे at point B, theta equals theta 1, r equals r1, यहां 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 यहां, point B मा एपोग देहरी, एसको योग distance काती हा, r1 जा, अनी perpendicular संगा, यहले काती अंगल वहना है था, theta 1 डिगरी वहना है, वहांने बच्छी, एसको यह, eb वहना है कती होनेट चात, i cos theta 1 by r1, स्को यहां यहां यहां, ok, case 3 अनीकट, i cos theta 2, theta 2, yue equation, आमनी निकाल ना सक्था है, शक्चे निसादेनू, सक्था है नूं, यह आमरो, iyee मा सोधेको question, maximum time, आमरो, यह chapter बाटे यो, theory सोध वहनी, yue question सोधनी करेगो चा, आउनी इरे, in terms of elimination at point A, बनना को मतलब E A को terms मा E B निगालनी रे, E B कस्ट कोती times E A उन्च अनर निगालनी रे एत्ती question बुजियो, तिति बशी बुजिन जलो at point B, point B मा केछ था E कस्ट आई कस्ट थेटा बन बै आरवा निष्कार छा अब बहुँआ नामर यो ट्रेंगल एरामता यो ट्रेंगल एरे sin theta plus 90 degree sin theta 1 plus 90 degree E कस्ट पभाई याच अगे, sin theta E कस्ट पभाई याच अगे, theta E कस्ट पभाई याच अगे, theta E कस्ट निगे प्लास theta 1 राचा वन्नी गुरूप जाम P by S राचा अब P को व्याल्डू कद याचा R छा, यो P यो यो याचो ठेक, यो P याच B छा बने पचे R 1 राचा याचो वन्नीका R 1, P वन्नीका R वन्छे R इकस्टू कदी उना आए ता R इकस्टू R 1 cos theta 1 उना आए R 1 इकस्टू केरता R by cos theta 1 राचा Hence, equation 1 becomes equation 1 मलार रहाम R 1 का बेलूर रहाम R 1 वन्नेको R by cos theta 1 तेसको पनी स्क्वार चा वन्सी R 2 by cos theta 2 बहाए येसला आमी माथिलो याम ता R 1 इकस्वार बहाए ठेक अब यो वन्नेके एरता EB cos 2 E A cos theta 1 को square राचा बन्ना को मतलब केरता EB cos 2 E A cos square theta 1 उना उनीर चा ये ती निकालेको आमलाई 6 नमर अथवा 4 नमर अथवा 8 नमर एरी एरी तो question निकालनेको mode मा बर पर चा ये सरी आमलाई question सोध्येको उन्छा तेसेले आमले यो बुझे बच्छी 7.3 मा रहेको यो inverse square लापनी पड़ी साक्यों ये ये बाटर आमरो theory path in उन्छा अब आमी औरको ये प्ले लिस्टा है उन्छा आमरो औरको अब numerical path अरू येडदी गरनो ला दन्ने बाद stay tuned